Hello everyone, welcome back to IGNOU study. So guys, regional centre की तरफ से अपडेट है और काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट है regarding B Ed, regarding B Ed workshop, regarding your viva voce और और भी प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होगा सर रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सभी बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट है ignou में जो भी पढ़ रहे हैं। I don't know कि कौन से प्रोग्राम के कौन से बच्चे हैं, तो that's why मैं बोलता हूँ कि सभी बच्चे वीडियो जरूर देखें। अगर वीडियो ज़्यादा लंबा होता है तो आप टू के में करके देख सकते हैं, स्पीड बढ़ा लीजिए फिर देखिए, लेकिन मिस नहीं कीजिए अपडेट्स वगैरह, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का कमेंट रहता है कि सर मेरा ये मिस हो गया तो मेरा प्रैक्टिकल छूट गया, फिर एक साल डिले हो गया। So that's why please don't play with your career and दो मिनट चार मिनट का वीडियो से कुछ नहीं होता है, ठीक है। तो आप लोग जरूर देखें और उसको फॉलो कीजिए जो भी इंस्ट्रक्शन होगा ignou की तरफ से आता है, क्योंकि ये सही होता है और uh, काफ़ी ऑथेंटिक, हम लोग काफ़ी रिसर्च बेस्ड और डायरेक्टली ignou के ऑफिशियल वेबसाइट से ही उसको लेते हैं। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चैनल पर पहली बार तो please don't forget to subscribe the channel. Video अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम है ignou से रिलेटेड कुछ भी कमेंट जरूर कीजिए, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आएंगे बीजापुर रीजनल सेंटर का ऑफिशियल वेबसाइट। तो यहाँ पे एक B Ed workshop second year को लेकर के एक अपडेट है। तो यहाँ पे ये जो है अपडेट सभी रीजनल सेंटर के ऊपर जरूर आया है और आप लोग किसी भी रीजनल सेंटर के स्टूडेंट हो, लेकिन आप अगर बी एड में पढ़ रहे हो, बी एड सेकेंड ईयर में, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टू अटेंड योर वर्कशॉप। तो यहाँ पे देखिए B Ed second year workshop तेरह सितंबर से चौबीस सितंबर के बीच में जो है कंडक्ट करवाया जाएगा और सभी रीजनल सेंटर के ऊपर यही पीडीएफ आपको मिलेगा। तो आप किसी भी रीजनल सेंटर के अंदर पढ़ रहे हो, बीएड के अंदर सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हो, तो आप इस वर्कशॉप को जरूर अटेंड करें। यहाँ पे देखिए जो है ये इसका वेटेज है काफ़ी, ठीक है। यहाँ पे <clears throat> आपको मिलेगा for learner enrolled in July who have completed their internship second and left over learner of previous batches. मतलब जो भी बच्चे जुलाई जो है कि जुलाई में इनरोल किए हैं पिछले साल और उन्होंने सेकेंड इंटर्नशिप अपना कंप्लीट कर लिया सेकेंड ईयर का, तो उनके लिए प्रोग्राम है। या फिर जो बच्चे उससे भी पिछले साल, मतलब अभी सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर नहीं थर्ड, मतलब सेकेंड ईयर उनका ख़त्म हो गया, लेकिन पिछले साल वो मतलब अटेंड नहीं कर पाए थे वर्कशॉप, उनका जो है कि कंप्लीट नहीं हुआ ये वर्कशॉप, जो भी इंटर्नशिप सेकेंड के बाद होता है, तो वो भी अटेंड कर सकते हैं पुराने वाले स्टूडेंट भी, ठीक है। तो इसके में डेट और कौन session one, session two, session three, session four जो है इस तरीके टाइमिंग के साथ दिया गया, साढ़े दस से साढ़े ग्यारह, ग्यारह पैंतालीस से बारह पैंतालीस और इस तरीके से डेढ़ बजे से तीन बजे तक। और इसमें कौन कौन से मैडम क्या जो है कि कौन कौन से लोग आएंगे यहाँ पे, उनका प्रोफेसर का नाम ये सब दे दिया है यहाँ पे डे और डेट के साथ इसमें मेंशन किया गया। तो आप इसको जरूर देखें इस वीडियो को, वीडियो को रोक के और नोट कर लीजिए कि कौन कौन से डे पे क्या है। और यहाँ पे जो है दो तरीके से जो है कि आपको यहाँ पे ज्वाइन करना है, एक तो फेसबुक लाइव के थ्रू भी होगा और गूगल मीट के थ्रू तो सारे जो है कि क्लासेस कंडक्ट करवाया जाएगा। यहाँ पे देखिए फेसबुक लिंक जो है कि यहाँ पे दिया गया और यहाँ पे जो है गूगल मीट लिंक जो है क्लास का दिया गया, तो आप इससे ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है। कोई भी बच्चा किसी भी रीजनल सेंटर के उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। तो ये हमारा बीजापुर रीजनल सेंटर का ऑफिशियल वेबसाइट पे और हर एक रीजनल सेंटर पे अपडेट आपको मिलेगा। नेक्स्ट हम लोग चले आते हैं रीजनल सेंटर दिल्ली थ्री के ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे एक हमारे अपडेट है रिगार्डिंग बी एड। देखिए यहाँ पे जैसा कि आपको पता है पहले ही रीजनल सेंटर दिल्ली थ्री ने अपडेट कर दिया था बी एड का प्रोविजनल शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का। तो इन्होंने एक बार फिर से तेरह तारीख को अपडेट किया है, कल ही इन्होंने अपडेट किया है। और I don't know कि ये जो है अपडेटेड वर्जन है ये पीडीएफ का, तो इसमें बच्चों का नाम जो है कि जिन बच्चों का नाम छूट गया था, जिनका जैसे मार्क्स कई बार कमेंट आया कि मेरा मार्क्स ज़्यादा है लेकिन मेरा जो है मेरिट लिस्ट में मतलब इसमें पीडीएफ में नाम नहीं आया, मेरा इस शॉर्ट लिस्टिंग में नाम नहीं आया, तो आई थिंक उन्होंने शॉर्ट लिस्ट किया होगा इसको, उन्होंने इस मैटर को जो है कि इशू को जो है कि शॉर्ट लिस्ट किया होगा। तो आप लोग जिनका भी नाम जो है कि इसमें नहीं था और नंबर अच्छे थे, जैसे आप लोगों ने कई लोगों ने बोला था कि मेरा नंबर अच्छे हैं, मेरे दोस्त का नंबर अच्छा नहीं है, मतलब कम नंबर है फिर भी उसका नाम है, तो वैसे लोग इसमें ज़रूर चेक करें कि उनका नाम आया या फिर नहीं आया। छः सौ बच्चों का ये जो है लिस्ट है, मेरे ख्याल से इन्होंने कुछ ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया कि लास्ट टाइम भी छः सौ समथिंग के आसपास ही बच्चे थे इसमें, ठीक है। तो आप लोग इसको ज़रूर चेक करिए एक बार, जो भी बीएड के लिए वेट कर रहे थे। और रीजनल सेंटर दिल्ली वन टू थ्री तीनों का जो है ये मेरिट लिस्ट है, ठीक है। अभी उन्होंने दिल्ली टू वालों ने अभी अपने वेबसाइट पे अभी कुछ नहीं किया है। और लेटर ऑफ स्टूडेंट्स ये तो है ही, ये तो सभी रीजनल सेंटर के ऊपर आएगा ही, ठीक है, कि आपको क्या क्या करना है इसमें नाम आने के बाद ये सारी चीज़ें मैंने पहले भी कई वीडियो में डिस्कस किया है। और ये देखिए B Ed second year workshop, तो ये भी सब रीजनल सेंटर के ऑफिशियल वेबसाइट पे जरूर आएगा, जैसा कि अभी हमने बीजापुर रीजनल सेंटर के ऊपर डिस्कस किया, ठीक है। तो ये दिल्ली थ्री के के तरफ से जो है कि अपडेट था। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे आते हैं भुवनेश्वर रीजनल सेंटर के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो यहाँ पे बच्चे जो है काफ़ी परेशान थे बीएड के मेरिट लिस्ट को लेकर के। तो देखिए मैंने अभी कुछ दिन पहले उनको मेल किया था, उन्होंने अभी बोला है कि हमारा डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी का काम चल रहा है, तो प्लीज़ हैव पेशेंस, इस तरीके से उन्होंने मेल किया। मैं उस मेल को आपको एक, एक दिन डिस्कस भी कर दूंगा, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप लोग थोड़ा वेट कीजिए, जब भी वो रिलीज़ करेंगे मेरिट लिस्ट तो ज़रूर यहाँ पे अपडेट करेंगे, नहीं भी अपडेट करेंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे तो आपको जो भी बच्चे सेलेक्टेड होंगे तो उनको ज़रूर वो मेल करेंगे थ्रू मेल कि आप आपका आगे का क्या प्रोसेस करना है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए भुवनेश्वर रीजनल सेंटर की तरफ से अनाउंसमेंट है और regarding project viva schedule for term examination June दो हज़ार इक्कीस। मतलब जो भी बच्चे प्रोजेक्ट के वाइवा के लिए अटेंड करना चाहते हैं, जैसे B C M C A के बच्चे हैं या फिर और भी अदर प्रोग्राम्स जैसे कोई सर्टिफिकेट डिप्लोमा प्रोग्राम है, तो उनके लिए जो है वाइवा वॉइस यहाँ पे शेड्यूल्ड किया गया है और ये जो है चालू होगा सोलह तारीख से, ठीक है, सोलह सितंबर से स्टार्ट होगा दस, दस बजे के आसपास ये जो है। और जो भी बच्चे यहाँ पे वाइवा वॉइस में M A E E D U के अंदर जो बच्चे इनरोल्ड है तो उनका वाइवा वॉइस जो है सोलह तारीख होगा, सोलह नौ सोलह सितंबर को दस बजे के बाद, और उनका नाम यहाँ पे दे दिया गया है। प्रोग्राम क्या है, M A E D U, ठीक है, कि बच्चे ज़रूर इसको ध्यान दें। <clears throat> नेक्स्ट यहाँ पे जो है आ, ये जो लिस्ट है एम ए डी यू का ही है। नेक्स्ट यहाँ पे है, ये सब एम ए डी यू के बच्चे के ही हैं। नेक्स्ट यहाँ पे P G D E M A के जो भी बच्चे हैं उनका भी भाई बस सोलह सितंबर को ही होगा और उनका नाम यहाँ पे इनवॉल्वमेंट नंबर के साथ दे दिया गया, तो आप लोग जरूर मैच करें यहाँ पे। और नेक्स्ट है P G D P P E D के जो भी बच्चे हैं उनका जो है कि इन्वॉल्वमेंट नंबर और नाम यहाँ पे दिया गया है और सोलह तारीख को ये भी जो है कि हेल्ड किया जाएगा, उनका नाम और इन्वॉल्वमेंट नंबर मैच कर लीजिए और जरूर अटेंड कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत वेटेज होता है इसका भाई इसका, ठीक है। एम सी ए फेल भी कर देते हैं, एम सी ए अगर आप अटेंड नहीं करोगे तो फेल ही करोगे सब्जेक्ट में। तो एम सी ए के जो भी बच्चे भुवनेश्वर रीजनल सेंटर तो उनके लिए वाइवा वॉइस का जो है कि शेड्यूल दिया गया है, उनका जो है वाइवा वॉइस एम सी ए वाले बच्चों के लिए बाईस नौ दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट होगा और दस ए एम तक चलेगा, ठीक है, दस ए एम के बाद सॉरी स्टार्ट होगा और बाईस तारीख से। और उनका नाम जो है इन्वॉल्वमेंट नंबर के साथ यहाँ पे दे दिया गया। तो जो भी बच्चे इसमें इनरोल्ड है तो प्लीज़ इसको ज़रूर ध्यान से देखें। और बी सी ए का जो वाइवा वॉइस है बाईस नौ से स्टार्ट होगा और दस ए एम तक चलेगा और इसमें दो बच्चे हैं। इन्वॉल्वमेंट नंबर आप देख लीजिए, अपना नाम देख लीजिए। और जो बच्चे P G D E T के हैं उनका भी वाइवा वॉइस बाईस नौ से स्टार्ट होगा दस बजे के बाद। और एक बच्चा है इसमें हरविंदर कुमार सिंह, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रोग्राम है एम ए ए एन, ठीक है, viva voce to be held on सत्ताईस नौ, सत्ताईस सितंबर को स्टार्ट होगा। और ये बच्चों का नाम है इसमें, अपना इन्वॉल्वमेंट नंबर नाम जरूर देखें इसमें, ठीक है। तो इतने बच्चों का नाम जो है काफ़ी प्रोग्राम का था, पाँच छः प्रोग्राम का जो है वाइवा वॉइस था, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी बच्चे प्रोजेक्ट वाइवा वॉइस देना चाहते हैं अपना शेड्यूल जरूर उस पीडीएफ में चेक करिए, ठीक है। फिर मिस हो जाएगा तो फिर बाद में मिस हो जाएगा। अब ये वर्कशॉप वाला तो हमने डिस्कस कर ही दिया कि B Ed second year workshop सितंबर जो सितंबर ते, तेरह से चौबीस दो हज़ार इक्कीस के बीच में जो कि हेल्ड किया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, सेम पीडीएफ होगा जो हमने डेली नहीं बीजापुर रीजनल सेंटर के ऊपर देखा था हमने अभी, तो सेम यहाँ पे पीडीएफ होगा, देखिए यहाँ पे, ठीक है, सेम पीडीएफ है ये। और यहाँ पे गूगल मीट दिया गया है, सेम पीडीएफ नहीं है शायद ये, ठीक है, सॉरी सेम पीडीएफ नहीं है, यहाँ पे अलग अलग गूगल मीट दिया गया है कि अगर ये एल एस सी मतलब अगर आपका <clears throat> एक मिनट में इसको फिर से एक बार डिस्कस करता हूँ। सो यहाँ पे देखिए for learners involve in July 2019 और जनवरी 2020, ठीक है, who have completed their internship second। तो इंटर्नशिप सेकंड जो भी बच्चे बीएड के अंदर कंप्लीट कर रहे हैं इस, इस साल, तो उनके लिए ये वर्कशॉप है, या फिर जो बच्चे पहले रह गए थे जिन्होंने वर्कशॉप अटेंड नहीं किया था उनके लिए भी है। तो ये तेरह से चौबीस के बीच में चलने वाला और ये इस तरीके से इनका पूरा शेड्यूल्ड दिया गया। और नीचे जो है यहाँ पे देखिए अलग अलग स्टडी सेंटर को लेकर के अलग अलग जो है कि ये गूगल मीट दिया गया कि अगर आप कोड देखिए यहाँ पे L S C two one four eight P से बिलोंग करते हैं तो आपको इस गूगल मीट के थ्रू ज्वाइन करना है। अगर आप एल एस सी देखिए यहाँ पे two one nine eight P से बिलोंग करते हैं, मतलब एल एस सी मतलब study centre, learner support centre ऐसा करके बोलते हैं उसका फुल फॉर्म एल एस सी का। अगर आप इससे बिलोंग करते हैं तो आपको इस लिंक के थ्रू ज्वाइन करना है, ठीक है। और आ, कैसे और कितने तारीख को ज्वाइन करना है यहाँ पे शेड्यूल दिया गया है, ठीक है। तो आप लोग तेरह से चौबीस के बीच में इसको लगातार जो है कि इसी लिंक के थ्रू आपको ज्वाइन करना है, एक ही लिंक काम करेगा। तो ये हो गया हमारा B Ed second year workshop के रिगार्डिंग। तो जो भी बच्चे बी एड के अंदर इनरोल है तो प्लीज़ इसको सीरियसली लीजिए, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। फिर नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे देखिए दिल्ली टू के ऑफिशियल वेबसाइट पे आते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार कि यहाँ पे अभी तक कोई अपडेट नहीं है रिगार्डिंग बी एड मेरिट लिस्ट। तो जो सेम लिस्ट जो अभी दिल्ली थ्री के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट किया गया सेम ही लिस्ट होगा, कोई बदलाव नहीं होगा उसके अंदर, ठीक है। उसमें ही दिल्ली टू के भी बच्चों का नाम होगा। और दिल्ली वन के ऊपर आते हैं, दिल्ली वन के रीजनल सेंटर के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अपडेट था एक, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी वही अपडेट है और regarding scheduled B Ed second year workshop from तेरह से चौबीस के बीच में जो होने वाला है, ठीक है। तो इसको आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे आते हैं, लखनऊ रीजनल सेंटर, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बीएड को लेकर के काफ़ी परेशान थे कि बीएड लखनऊ का अभी तक क्यों नहीं आया। तो देखिए यहाँ पे अभी तक लखनऊ के ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई भी बीएड से रिलेटेड कुछ भी नहीं दिख रहा है। यहाँ पे देखिए post basic admission counselling for January दो हज़ार इक्कीस session, list of the examinee for B S C practical T E P June दो हज़ार इक्कीस, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। बीएड को लेकर के अभी तक यहाँ पे कोई अभी अपडेट नहीं है। अगर यहाँ पे अपडेट नहीं करते तो जो भी बच्चे का सिलेक्शन होगा तो उनके जो है मेल पे ज़रूर वो जो है कि अपडेट करेंगे, ठीक है। हम लोग फिर पटना रीजनल सेंटर का ऑफिशियल वेबसाइट पर देखते हैं अपडेट। तो यहाँ पे यहाँ पे आपको कोई अपडेट नहीं मिलेगा, ये बी एड वर्कशॉप को लेकर के अपडेट है, हमने इसको पहले भी डिस्कस कर रखा है, ठीक है। तो आई थिंक सो हमने काफ़ी चीज़ें इसमें डिस्कस कर लिया है और और भी रीजनल सेंटर के अगर आपको अपडेट चाहिए तो आप ज़रूर इसमें जो है कि मेंशन करें कमेंट के अंदर, हम लोग उसको ज़रूर डिस्कस करेंगे, ठीक है। एक बार मैं जयपुर रीजनल सेंटर का ऑफिशियल वेबसाइट देख लेता हूँ, मैंने पहले देखा है लेकिन इस पर जो है ज़्यादा अपडेट नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए second merit list for B S C nursing admission in July, admission in January दो हज़ार इक्कीस सेशन। जो बच्चे जयपुर रीजनल सेंटर के हैं तो उनके लिए जो है B S C post B S C nursing का जो है मेरिट लिस्ट आया। तो यहाँ पे देखिए तेरह सितंबर को ही जो है अपडेट किया गया था। तो यहाँ पे देखिए जो भी बच्चे पोस्ट बीएससी नर्सिंग के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके लिए सेकेंड मेरिट लिस्ट है ये। फर्स्ट मेरिट लिस्ट पहले ही इन्होंने अपडेट किया था, ये सेकेंड मेरिट लिस्ट आ चुका है बीएससी नर्सिंग के लिए ऑन जयपुर रीजनल सेंटर। जो भी बच्चे जयपुर रीजनल सेंटर का तो उनके लिए ये अपडेट है, ठीक है। तो इसमें अपना नाम हम जरूर देख ले। तो मैक्सिमम मार्क्स देखिए यहाँ पे बीएससी नर्सिंग के लिए इक्यावन मार्क्स है और जो है यहाँ पे ईयर ऑफ सर्विस वगैरह इस तरीके से दिया गया जैसे पहले दिया गया था पीडीएफ में। मार्क्स हो गया आपका year of service, month of service, कितने मंथ आपने, कितने साल, कितने महीने और कितने डे आपने सर्विस किया है। और जीएनएम के अंदर इतना है और स्टेटस मतलब जीएनएम आपका जो कोर्स पहले कर रखा है उसका परसेंटेज क्या है आपका, ये दे रखा है eighty five, eighty eight, eighty zero. और स्टेटस जो है किसके अंदर आपको जो है कि एडमिशन मिला है या फिर मेरिट लिस्ट में नाम है। देखिए जनरल कंफर्म, जनरल कंफर्म दो बच्चे हैं, जनरल वेटिंग लिस्ट के अंदर दो, चार और पाँच बच्चे हैं, ओबीसी कंफर्म के अंदर दो बच्चे हैं और ये सारे ओबीसी वेटिंग लिस्ट के अंदर है और भी बच्चे। तो अपना नाम हम इसमें जरूर मिल, मिला है, इसमें जो टोटल ट्वेंटी सेवन बच्चों का नाम है, ठीक है। BSc nursing, post BSc nursing के लिए मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है IGNOU रीजनल सेंटर जयपुर की तरफ से, राइट। तो ये था हमारा अपडेट जयपुर रीजनल सेंटर की तरफ से। एक और अपडेट हम जोधपुर की तरफ से देखना चाह रहे हैं। सो जोधपुर रीजनल सेंटर की तरफ से देखते हैं हम कोई अपडेट है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे देखिए practical examination schedule for P G D I S and C C I T S K for June दो हज़ार इक्कीस सेशन तेरह सितंबर को अपडेट किया गया। तो जो भी बच्चे पी जी डी आई एस के अंदर इनरोल्ड है तो उनका जो है प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन शेड्यूल कर दिया गया है IGNOU की तरफ से। और ये प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन कब होगा तो देखिए यहाँ पे P G D I S practical examination Thursday सोलह सितंबर से स्टार्ट होगा साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह के बीच में। और गूगल मीट जो है ये दिया गया है। और अगर आपको कोई भी परेशानी है तो आप यहाँ पे कॉल भी कर सकते हैं। और कौन कौन से कोर्स का होगा तो देखिए यहाँ पे O S E I O zero one four P और ये सोलह तारीख होगा, साढ़े नौ से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जो भी प्रैक्टिकल है, जिनका भी प्रैक्टिकल होने वाला है P G D I S and C C I T S के अंदर तो और कोर्स और सब्जेक्ट के साथ इनका नाम और यहाँ पे जो है हर एक कोर्स और सब्जेक्ट के साथ इनका जो है कि गूगल मीट दिया गया। तो आप लोग जो भी सब्जेक्ट्स का आपको देना है यहाँ पे देख लीजिए आप, जैसे तीसरे नंबर में देखिए यहाँ पे, सॉरी फॉर दिस, और जैसे तीसरे नंबर में देखिए O S E I zero four zero double four P, तो इनका जो है इनका इधर लिंक दिया गया है यहाँ पे देखिए गूगल मीट लिंक, ठीक है। इसको आप कॉपी करना है, यहाँ पे क्लिक नहीं होगा तो कॉपी कर लेना और कॉपी करके गूगल सर्च करके आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो ये था हमारा जोधपुर रीजनल सेंटर का ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट। काफ़ी वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं इसको ज़्यादा खींचूंगा नहीं, और, और भी कोई अपडेट होगा तो मैं अपडेट जरूर करूँगा शाम को, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, and thank you for watching, have a nice day, and please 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 don't forget to subscribe this channel, and video अच्छा लग, लग, लगता है तो लाइक जरूर करें, एंड वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी ऑफिशियल पे जो भी ignou के अंदर पढ़ रहे हैं, सॉरी, और जो भी बच्चे और भी कोई डाउट है आप लोगों के पास तो ज़रूर कमेंट करें, हम उसको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। एंड नेक्स्ट संडे को हम लोग फिर से क्वेश्चन आंसर सेशन रखेंगे ताकि आप लोग का डाउट अच्छे से क्लियर हो पाए, right. So thank you for watching, have nice day, bye.